आप में से काफी सारे व्यूअर जो हैं ये क्वेश्चन पूछते हैं कि सर option trading करते वक्त मार्केट जब साइडवेज हो जाता है, ऐसे में प्रीमियम डिके कर जाता है, तो क्या कोई तरीका है जिससे कि हमारा option trading करते वक्त Sideways Market के बारे में हमें थोड़ा सा इंडिकेशन मिल जाए? एग्जैक्टली तो आप नहीं बता सकते कि कब आने वाला है, लेकिन येस आपको 70 टू 80% इंडिकेशन मिल जाएगा कि मार्केट जो है वो साइडवेज होने वाला है। और इस चीज़ को मैं बहुत ही डिटेल में जो है एक्सप्लेन करता हूँ अपने संडे सेशन के अंदर, और पिछले संडे सेशन में भी मैंने एक्सप्लेन किया था। और आज का जो ये मार्केट कंडीशन बना हुआ है इस बारे में मैंने स्टूडेंट्स को पहले ही बता दिया था कि आज मार्केट जो है साइडवेज होने के चांसेस हैं, तो ऐसे में 5 EMA strategy को यूज करना सही नहीं रहेगा। अब बात करते हैं कि कैसे पता चलता है कि मार्केट साइडवेज हो सकता है। ऐसा तभी पॉसिबल है पता लगाना अगर आप कंप्लीट साइकिल को, trading साइकिल होता है, अगर आप पूरे महीने की बात करें तो पूरे महीने में भी एक trading साइकिल होता है, अगर एक दिन की बात करें तो एक दिन में भी एक trading साइकिल होता है। अगर आप कंप्लीट trading साइकिल को फॉलो करते हैं एक ही स्ट्रैटेजी को ध्यान में रखते हुए, तो आप जो है साइडवेज बाजार का इंडिकेशन पहले से ही 70 टू 80% आपको पता चल जाता है कि किस मोमेंट पे आपका मार्केट जो है साइडवेज हो जाएगा और आपकी स्ट्रैटेजी काम नहीं करेगी। इसमें थोड़ा टाइम लगता है, लेकिन आपको ज़रूरी है कि एक ही स्ट्रैटेजी को पकड़ के, चाहे वो 5 EMA में हो या फिर आप कोई और स्ट्रैटेजी यूज़ करते हो, प्राइस एक्शन हो सकता है या फिर आरएसआई पे बेस्ड कोई हो, एमएसीडी पे बेस्ड हो, कोई भी स्ट्रैटेजी हो, अगर आप उसके कंप्लीट साइकिल को पकड़ने की कोशिश करते हैं तो आप आइडिया लगा सकते हैं कि कब मार्केट जो है साइडवेज हो सकता है। अब एक दूसरी तरफ ये होता है कि कुछ लोग क्या करेंगे कि कभी निफ्टी में ट्रेड कर लेंगे, कभी bank nifty में ट्रेड करेंगे, कभी किसी स्टॉक्स में चले जाएंगे। डिपेंडिंग अपॉन द सिचुएशन वो इंडेक्स को या फिर स्टॉक्स को चेंज करते रहते हैं। अगर आप इस तरह की चीज़ें कर रहे हैं तो मैं आपको एक ही एडवाइस देना चाहूँगा आज की इस तरह की चीज़ों को बंद कर दीजिए, क्योंकि इससे trading में रैंडमनेस आ जाती है। आप किसी भी एक इंडेक्स का साइकिल नहीं पकड़ पाएंगे। मान लो bank nifty के अंदर आप ट्रेड कर रहे हैं, एक से दो ट्रेड में आपको लॉस हुआ और आपने क्या किया, आप निफ्टी में शिफ्ट हो गए, या फिर आपने निफ्टी में ट्रेड कर रहे थे, आपके एक या दो trading सेशन के अंदर आपको प्रॉफिट नहीं हुआ, आप शिफ्ट हो गए किसी स्टॉक के अंदर में। ऐसे में क्या हो जाता है कि आपका जो इंस्ट्रूमेंट है जिसके अंदर आप ट्रेड कर रहे हैं, कभी कैश में गए, कभी इंडेक्स में गए, इंडेक्स के अंदर भी अलग-अलग इंडेक्स को आप ट्रेड करने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे में जो है आपका वो साइकिल कंप्लीट नहीं होगा और आपको किसी भी टाइम पे आइडिया नहीं लग पाएगा कि मार्केट साइडवेज कैसे हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं आपको बता दूं क्यों मैंने स्टूडेंट्स को बताया था कि मार्केट जो है साइडवेज होने के चांसेस हैं, वो मैं आपको बताता हूँ। अगर आप पिछला ट्रेडिंग सेशन देखोगे, थोड़ा सा आइडिया लगा के मैं आपको दे देता हूँ, तो वैसे तो काफ़ी सारे पॉइंट्स होते हैं जो मैं संडे सेशन के अंदर शेयर करता हूँ जिससे आपको पूरा आइडिया लग जाता है 70 टू 80% कि मार्केट साइडवेज कब होगा। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट आपके साथ डिस्कस करता हूँ। अगर आप पुराना ट्रेडिंग सेशन देखोगे, ये वाला जो है जिसके अंदर 5 EMA strategy के बेसिस पे ट्रेड यहाँ पे मिला था, इसने वन इस टू थ्री से काफी ज्यादा दिया, मान लेते हैं आपने वन इस टू थ्री यहाँ पे कैप्चर किया, ठीक है। उसके बाद जो है यहाँ पे मार्केट थोड़ा सा कंसोलिडेट करने के बाद वन इस टू थ्री इसने दोबारा दिया यहाँ पे, यानी इन टोटल अगर हम देखें जिस किसी ने भी यहाँ पे पोजीशन बनाया होगा उसने एटलीस्ट जो है इस पूरे सेशन के अंदर यहाँ से टॉप टू बॉटम में वन इस टू सिक्स के आसपास पकड़ा होगा, ठीक है। अब वन इस टू सिक्स जब मार्केट पकड़ ले, यहाँ पे पकड़ लिया है आपने, ऐसे में अगर आप कोशिश करोगे दोबारा से फाइव ई एम ए का सेटअप लेने के बाद कि मैं यहाँ पे और एक वन इस टू थ्री पकड़ लूं, तो उसके चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं। क्यों? क्योंकि मार्केट जो है दो दिनों के अंदर ही one is to nine, one is to twelve अगर आप पकड़ना चाहते हैं, क्योंकि अगर वन इस टू थ्री ये वाला हुआ, ठीक है, अगर आपने होल्ड कर लिया होगा तो वन इस टू थ्री आपने नीचे भी पकड़ने की कोशिश करी होगी तो वन इस टू सिक्स हुआ, और आप चाह रहे हैं कि दोबारा से अगले दिन आपको one is to three market दे दे, तो उसके चांसेस थोड़े से कम हो जाते हैं, ठीक है। तो ये हमारा एक बहुत ही क्रूशियल पॉइंट है जिसको आपको ध्यान में रखना है कि अगर आपका फाइव ई एम ए strategy पे लगातार एक या दो प्रॉफिट हो चुका है तो चांसेस आर वेरी हाई कि आपका जो अगला ट्रेड है वो लॉस मेकिंग बनने वाला है। अब इस लॉस मेकिंग को कैसे मैनेज करते हैं, यहाँ पे काम आता है हमारा रिस्क मैनेजमेंट टेक्निक और कैपिटल मैनेजमेंट टेक्निक। ये सारी तमाम चीजें अगर आपको डिटेल में समझना है, संडे का लाइव सेशन 9 से 12 3 घंटे का होता है और सिर्फ 10 लोग उस सेशन का पार्ट बन सकते हैं। और एक चीज आपको और बता दूं, फाइव ई एम ए strategy तो सिर्फ 5 मिनट की है, सेशन के दौरान हम 3 घंटे क्या करते हैं, इसी चीज को हम समझने की कोशिश करते हैं कि कंप्लीट सिस्टम बेसिकली किसी भी स्ट्रैटेजी के पीछे कैसे काम करता है, चाहे वो फाइव ई एम ए हो, प्राइस एक्शन हो या कोई और स्ट्रैटेजी आप यूज करते हैं, उसके पीछे का सिस्टम कैसे काम करता है, ये चीज हम 10 लोग मिलके संडे वाले लाइव सेशन के अंदर डिस्कस करते हैं। अब यहाँ पे एक चीज और बता दूं आपको, आज मार्केट ने कैसे ट्रैप किया लोगों को। यहाँ पे देख रहे हैं मार्केट यहाँ पे ओपनिंग होती है ये वाला, ठीक है, मार्केट पूरा बेरिश नजर आता है इस वाले कैंडल पे, 9:15 वाले पे, लेकिन होता क्या है अगले आपके कुछ कैंडल्स के अंदर देखोगे तो मार्केट ऊपर से हमारा जो डे हाई है वहां तक पहुंच जाता है, ठीक है। उसके बाद देखोगे कई जगह मार्केट ने प्राइस एक्शन पे ट्रैप किया। कैसे? अब लोग आपको यूट्यूब पे या कोई और ट्रेनर जिसको भी आप फॉलो करते हो कैसे आपको दिखाएंगे और आप ट्रैप कैसे हो जाते हैं वो देखिए, अगर आप ब्लाइंडली प्राइस एक्शन को फॉलो करेंगे तो। यहाँ पे अगर आप देखोगे ये वाला जो ट्रेंड लाइन है, ये ट्रेंड लाइन था, इसको ब्रेक करके क्या बना, ये वाला एक बेरिश कैंडल, और जैसे इस बेरिश कैंडल के आप जो ब्रेकडाउन हुआ इस पे आप एंट्री लेंगे, मार्केट दोबारा से ऊपर चला जाता है, आपका स्टॉप लॉस ले जाता है। उसके बाद आप क्या बोलोगे, कोई आपको इस तरीके से दिखाएगा, यहाँ पे अगर आप देखोगे कि सर ये वाला जो पॉइंट है, अगर ये वाला, ये एक रेजिस्टेंस है और मार्केट इसी रेजिस्टेंस पे आने के बाद ये बेरिश कैंडल बनाता है। आप जैसे ही यहाँ ट्रेड प्लान करोगे मार्केट दोबारा आके आपका स्टॉप लॉस ले जाता है। आप फिर क्या बोलोगे कि सर यहाँ शूटिंग स्टार बन गया, ये फिर से रेजिस्टेंस लेवल पे शूटिंग स्टार बना है, आप फिर से ट्रेड लोगे, ये नेगेटिव कैंडल एक बना, आप एक्साइटेड हो गए और क्वांटिटी ऐड कर रहे हैं या नए लोग एंटर हो जाएंगे, मार्केट दोबारा से आपका ले गया स्टॉप लॉस।
देख रहे हैं यहाँ पे? तो आपको सिर्फ प्राइस एक्शन के बेसिस पे ही ट्रेड लोगे, कई बार आपके स्टॉप लॉसेस हिट होते हैं क्योंकि आप गलत जगह पे ट्रेड ले रहे हो। आपको पता ही नहीं है कि टॉप और बॉटम किस जगह पे है। आप सही जगह पे अगर इस चीज़ को आइडेंटिफाई करते हैं तो आप इस प्राइस एक्शन के इस तरह के ट्रैप से बच सकते हैं। और इतनी ही आसानी से प्राइस एक्शन पे अगर पैसा मिल जाता तो जो बड़े प्लेयर्स हैं वो बेवकूफ़ नहीं है, उनको भी ये रेजिस्टेंस लेवल पता है, ये सपोर्ट लेवल पता होता है। वो चाहते हैं कि आप वहाँ पे आने के बाद वो एक कैंडल आपको दिखाएंगे और आपको वो अपनी तरफ बुलाते हैं कि आप वहाँ पे ट्रेड प्लान करें। जैसे ही आप ट्रेड प्लान करेंगे मार्केट दोबारा से रिवर्स करता है और आपका स्टॉप लॉस ले जाता है। यहाँ पे मैंने आपको लाइव एग्जाम्पल दिखा दिया, फिर से आप देख लो। ये वाला जब मार्केट में बन रहा होगा तो आपने यहाँ पे जरूर ट्रेंड लाइन खींचा होगा इस जगह पे। अगर जिन लोगों ने भी मार्केट को कंटिन्यूसली ऑब्जर्व किया तो वो ये वाला खींचेंगे। यहाँ पे कोई बंदे जो है चैनल पैटर्न भी दिखा देंगे कि देखो चैनल पैटर्न बन रहा है, ठीक है। अब इस चैनल पैटर्न का ब्रेकआउट आया नीचे की तरफ, ट्रेड प्लान किया, स्टॉप लॉस ले गया। दोबारा से अगर आप देखोगे चलो ये चैनल पैटर्न में काम नहीं करा, कई लोग जो है हॉरिजॉन्टल रेजिस्टेंस पे खेलते हैं, मैंने फिर से आपको दिखा दिया ये हॉरिजॉन्टल एक रेजिस्टेंस है। यहाँ पे आके नेगेटिव कैंडल बना, आपने ट्रेड लिया, स्टॉप लॉस ले गया। दोबारा शूटिंग स्टार बना, आपने ट्रेड लिया, फिर से स्टॉप लॉस ले गया। तीन तीन बार ट्रैप हो गए, आपकी हिम्मत ही नहीं होगी कि यहाँ पे जाके आप एंटर हो जाएं। उसके बाद क्या है, कई लोग आपको यहाँ पे असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न दिखा देंगे, वो कैसे? अब यहाँ पे देखो प्राइस एक्शन सब्जेक्टिव होता है, हर बंदे के लिए अलग-अलग होता है, इसीलिए ढंग से काम नहीं करता। यहाँ पे देखो ये असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न बन रहा है। अब कई लोग बोलेंगे असेंडिंग ट्रायंगल पैटर्न है, जैसे ही ऊपर ब्रेकआउट हो जाएगा मैं पोजीशन बना लूंगा। यहाँ पे देखो ब्रेकआउट हुआ और ब्रेकआउट होने के बाद मार्केट ने एक दो कैंडल ऊपर ही सस्टेन किया। जिन लोगों ने भी यहाँ पे ब्रेकआउट पे पोजीशन बनाया होगा वो दोबारा ट्रैप, उनका स्टॉप लॉस नीचे आके मार्केट ले गया। देख रहे हैं आप। और फाइनली जब आप पूरी तरीके से हार गए कि भाई अब तो मेरे बस की नहीं है यहाँ पे पोजीशन बनाना, तो मार्केट देखो यहाँ पे नीचे की तरफ जाता है और वन is to to देता है। इस तरीके से मार्केट आपको ट्रैप करता है जब आप लाइव बाजार में होते हैं। वहां पे आपकी साइकोलॉजी एक बार ट्रेड में एंटर करने के बाद पूरी तरीके से बंद हो जाती है, आपको कुछ समझ में नहीं आता, सिर्फ पीएनएल दिखाई देता है। अगर इसी तरह की सिचुएशन आप लोगों के साथ होती है कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताना। और मैं आपको फिर बता दूं, ब्लाइंडली आप किसी भी एक स्ट्रेटजी को फॉलो नहीं कर सकते। आपको मल्टीपल कॉन्फ्लुएंस में, जो बाहर के लोग होते हैं, इंडियन लोग जो हैं कॉन्फ्लुएंस वर्ड को कम यूज करते हैं, जो बाहर के लोग हैं जो ट्रेड करते हैं वो लोग बोलते हैं कॉन्फ्लुएंस, मल्टीपल कॉन्फर्मेशन को वो लोग बोलते हैं कॉन्फ्लुएंस। तो अगर आप सही जगह पे मल्टीपल कॉन्फ्लुएंस के साथ अगर आप ट्रेड लेते हैं और आपका पोजीशनिंग ठीक होती है और आप रिस्क मैनेजमेंट प्रॉपर करते हैं, तो आप इस तरह की सिचुएशन के होते हुए भी मार्केट के अंदर पैसा बना लेंगे। ठीक है, कंप्लीट सिस्टम समझना है तो आप संडे सेशन का पार्ट बनिए और आपको WhatsApp का नंबर डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, कनेक्ट कीजिए, वहां पे कंप्लीट इन्फॉर्मेशन लीजिए। एंड मैं आपको दिखाऊंगा कि किस तरीके से जो स्टूडेंट्स हैं वो प्रॉफिट बना रहे हैं और जो फी है वो एक से दो ट्रेड के अंदर ही वो जो है रिकवर कर जाते हैं। और जो लोग संडे सेशन का पार्ट थे, इस video को लाइक जरूर कीजिएगा और अगर आप चैनल पे पहली बार हैं सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस तरह की फ्री वीडियोज मैं आगे भी आपको बनाता रहूंगा और आपको इन्फॉर्मेटिव नॉलेज जो है देता रहूंगा। मैं मिलता हूं आपसे अगले video में, तब तक के लिए take care and keep learning new things as always, क्योंकि लर्निंग ही आपको एक अच्छा एंड सक्सेसफुल ट्रेडर बना सकती है। Thank you so much.